Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम करने वाले हैं सोशल साइंस से रिलेटेड आपके 500 डिटेल्ड एमसीक्यूज। इसके ऊपर भी जा सकते हैं, इसके आसपास भी रह सकते हैं, ठीक है। और ये हम चैप्टर वाइज करने लग रहे हैं, ठीक है। सबसे पहली बात ये कैसा होगा आपका चैप्टर वाइज। अभी आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट की क्लासेस चली रही हैं, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तो मैंने आपको पूरी थ्योरी करा दी है। पॉलिटी में भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें आती भी हैं और उसकी मैंने थ्योरी भी काफ़ी कुछ करा रखी है। और इसके अलावा हम यहाँ पे एमसीक्यूज़ में मेजरली जो आपका हिस्ट्री का पोर्शन है, ठीक है ना, हिस्ट्री के पोर्शन में आपको मैंने थ्योरी क्लासेस नहीं दी हैं, तो सोच रहा हूँ कि एमसीक्यूज़ क्लासेस के थ्रू ही आपको काफ़ी चीज़ें समझा दूँ। अभी आप करोगे ना जब एमसीक्यू तो आपको समझ, जिन्होंने नहीं भी पढ़ा पहले थ्योरी वगैरह उनको भी अभी क्लैरिफाइड हो जाएगी, ठीक है। अ, ये चीज़ हो गई। और इसमें जो भी एमसीक्यूज़ होंगे यार वो मेरे तरीके से होंगे, मेरे स्टाइल में, तो of course explanation will be there. तो शुरू करते हैं आज का सेशन। ज़्यादा कुछ आपको अब इसमें बताने की ज़रूरत है नहीं, सीधा स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलो आज की क्लास में हम जो फ्रेंच रेवोल्यूशन है इसके ऊपर टॉप फिफ्टी एमसीक्यूज कर रहे होंगे, जिससे कि आपका पूरा का पूरा फ्रेंच रेवोल्यूशन कवर हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अ, देखो, और जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो मेरी बातों को ध्यान से सुनते रहना, तो मैं हिंदी में भी एक्सप्लेन कर दूंगा, इससे आपको हिंदी में भी क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहला क्वेश्चन है फ्रेंच रिवॉल्यूशन में कि कौन सी तारीख को जो आपका पेरिस की सिटी थी was in the state of alarm, the king had commanded troops to move into the city. क्या हुआ था यहाँ पे पेरिस में जब रिवॉल्ट हुआ, जो स्टार्टिंग ऑफ रिवॉल्ट हुई वहाँ पे लोगों ने आक्रमण करना स्टार्ट कर दिया था वर्साइल्स के ऊपर। और वहाँ पे किंग ने क्या कहा कि अपनी सिटी में ही, यानी कि अपने जो उसके लोग थे किंग के, उनकी आम जनता पे उसने कहा कि जो आ, अपनी उसकी आर्मी थी या फिर ट्रूप्स थे, उसने कहा भाई इनके ऊपर जो है चार्ज करो। अब ये क्या सिचुएशन बनी, अब मुझे ना यहाँ पे दो तीन चेहरे ऐसे दिख रहे हैं, मुझे ना ऐसा इमेजिन हो जाता है कि दो तीन बच्चे ऐसे होंगे जो कि अपने बिल्कुल आस भरी नज़रों से देख रहे होंगे, सर मैं इसकी थ्योरी तो आती ही नहीं है क्योंकि हमने तो पढ़ा ही नहीं है, कितने दिन से बोल रहा हूँ ना कि एनसीईआरटी से पढ़ लो। चलो देखो, इसके मैं पाँच मिनट में आपको फटाफट से बताता हूँ क्या क्या सिनेरियो हुआ था, ठीक है। और बड़े ही ध्यान से सुनना, पाँच मिनट का मतलब जब पूरा चैप्टर पाँच मिनट में समाप्त करना चाह रहा हूँ, मीन्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, कान खोल के सुनना है। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या कि जो आपका फ्रांस था, फ्रांस में आपका 1774 में एक नया राजा आता है जिसका नाम होता है लुई सोलहवां, ठीक है ना। कौन है भाई लुई सोलहवां, नाम आपने बहुत सुना होगा, जिसे कि आप लुई सिक्सटीन्थ भी बोल सकते हो। नाउ इस लुई सिक्सटीन्थ ये जो जब किंग बना नाइनटीन सेवनटीन सेवेंटी फोर में, यानी कि ये कहाँ का बना था, पहली बात तो फ्रांस का बना था, ठीक है। फ्रांस की कैपिटल थी पेरिस, ठीक है ना। और इसमें जो ये लुइस सिक्सटीन्थ था ये ट्वेंटी ईयर्स का था जब ये राजा बना। और इसकी जो वाइफ थी उसका नाम था, अम, क्या नाम था यार, मैरी एंटोइनेट करके नाम था, हाँ ठीक है, मैरी एंटोइनेट।
एंटोइनेट, तो ये इसका नाम था। और ये भी जो थी ये रानी थी ऑस्ट्रिया की, ठीक है ना। ये रानी नहीं, बेसिकली वो थी, क्या बोलते हैं उसको, राजकुमारी, ठीक है, राजकुमारी थी ये मैरी ऑस्ट्रिया ने कहा, मैरी एंटोई ने कहा कि ऑस्ट्रिया की, इन दोनों की शादी हो जाती है और ये 1774 में लुइस सिक्सटीन जो है आपका राजा बन गया फ्रांस का। अब बेसिकली यहाँ पे क्या चल रहा था, यहाँ पे यूएसए जो था, आपको पता है ना, पहले यूएसए के अंदर भी जो है कहीं ना कहीं ब्रिटिश जो ब्रिटेन था वो यहाँ पे रूल करना चाह रहा था और इसी के लिए इन दोनों में लड़ाई चल रही थी, यूएसए में और ब्रिटेन में। अब यूएसए और ब्रिटेन में जब लड़ाई चल रही थी ना, ध्यान से सुनना बातों को, तो ये जो अपना फ्रांस था, फ्रांस भी यूएसए के साथ में ही था क्योंकि फ्रांस की लड़ाई ब्रिटेन से चलती थी ना। इसने क्या किया कि भाई यूएसए को खूब सारा पैसा दिया, अब ब्रिटेन से भी लड़ाई करनी है तो पैसा तो लगेगा ना। तो यहाँ पे जो फ्रांस की उस टाइम पे करेंसी हुआ करती थी उसका नाम क्या था, लीवर्स। ध्यान देना, ठीक है ना, जो भी चीज़ बता रहा हूँ बहुत ध्यान से सुननी है, समझ में आ गया। चलो, लीवर्स जो है वहाँ की क्या हुआ करती थी, करेंसी। अब इन्होंने क्या करा कि भाई दो बिलियन, ध्यान देना, दो बिलियन लीवर्स का इनके ऊपर क्या आ गया, कर्जा आ गया, यानी कि डेप्ट आ गई। अब जब इनके पास डेप्ट आ गई थी 1774 तक, क्लियर है, ध्यान से देखना, 1774 तक, लेकिन लड़ाई अभी कॉन्टिन्यूसली चल रही है। और यहाँ का जो इसका अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि लुई सिक्सटीन का जो पैलेस था वो कौन सा था, तो वर्साइल्स बोला जाता है इसको, ठीक है ना, क्या बोला जाता है, वर्साइल्स। तो जो वर्साइल्स नाम का इसका पैलेस था, अब हुआ क्या यहाँ पे कि जो वर्साइल्स पैलेस था इसका भी खर्चा उठाना है, तो अब इनके खजाने में पैसा बिल्कुल बचा नहीं था। जब ये लुई सिक्सटीन आया तो खजाने में पैसा नहीं, दो लाख का यहाँ पे कर्जा है, दो बिलियन का, सॉरी दो बिलियन लीवर्स का कर्जा है। और अब वर्साइल्स जो पैलेस है उसका भी इनको खर्चा उठाना है, तो उसमें भी बहुत पैसा लगने लग रहा था। देन आपका दूसरा सिनेरियो क्या बन रहा था, यूएसए को भी ये अपना युद्ध में सहायता दे रहे थे, वादा कर रखा था, ब्रिटेन से लड़ाई चल रही थी, तो उसमें और पैसा लग गया, इसने और उधार पे उठा लिया, तो एक बिलियन लीवर इसने और उठा लिया, ठीक है ना। क्या किया, एक बिलियन लीवर। अब जब इतने सारे पैसे का कर्जा हो गया तो जिसने कर्जा दिया था उसने भी देखा कि भाई इतना सारा कर्जा है इसके ऊपर, अब हम इससे इंटरेस्ट लेना स्टार्ट करेंगे। तो उसने क्या कहा कि भाई हम तुमसे इंटरेस्ट भी लेंगे टेन परसेंटेज का, तो भाई अब और ज़्यादा बाहर बढ़ गया, अब इतना सारा पैसा कहाँ से चुकाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे फ्रांस में क्या हुआ करता था पहले के टाइम पे, जो ये आपका फ्रांस था या फिर आपके जो फ्रेंच पीपल थे, इन लोगों के यहाँ पे एक सिस्टम चला करता था। जैसे कि आपने देखा ना अपने यहाँ पे पहले वो चलता था, सामंतवाद चलता था, तो यहाँ पे भी ऐसा ही था कि इन्होंने तीन स्टेट बना रखे थे, यानी कि तीन क्लासेस में डिवाइड करके रखा था। देखो तीन क्लासेस में डिवाइड करके रखा था, यानी कि जिसको वो लोग क्या बोलते थे, स्टेट। पहला स्टेट यानी कि फर्स्ट ई स्टेट, ठीक है ना, दूसरे को बोलते थे सेकंड ई स्टेट, तो ये अपना देख लेना, और थर्ड वाले को थर्ड ई स्टेट। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, फर्स्ट स्टेट में कौन आता था, इसमें आते थे क्लर्गी। अब ये क्लर्गी कौन होते हैं, ध्यान से समझना। क्लर्गी होते थे जैसे कि जो चर्च वगैरह होता है ना, आपको पता है पहले जो चर्च हुआ करते थे ना, उनका बहुत बड़ा आ, सीन हुआ करता था कि भाई चर्च के पास में लैंड भी होगा, चर्च के लोगों को एक्स्ट्रा पावर्स दी जाती थी, इनको टैक्स भी नहीं देना पड़ता था। तो चर्च के जो लोग होते थे, चर्च में जो लोग हाई पोजीशन पे होते थे, उनको क्लर्गी बोला जाता था, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये पूछा गया ऑलरेडी। चलो <coughs> देन दूसरे नंबर पे आते थे आपके नोबिलिटीज, ठीक है ना। क्या होते थे नोबिलिटीज, यानी कि कोई राजा रानी के रिश्तेदार के रिश्तेदार लोग हैं, उनके घर के बाल बच्चे हैं, तो उन सबको किसमें कर दिया, नोबलिटीज़ में कर दिया, ठीक है। अब थर्ड वाली जो क्लास थी ना, जो थर्ड स्टेट था, इसमें आपकी जितनी भी मिडिल क्लास होती हैं या फिर आपकी लोअर क्लासेस होती हैं, यानी कि जो भी आपका काम धंधा करने वाली क्लास थी वो सारी की सारी थर्ड स्टेट में आ गई। इसमें आपके क्या क्या आते थे देखो, एक तो आपका बिजनेसमैन वाले लोग, जितने भी बिजनेसमैन हो गए, ठीक है ना, अब बड़े बिजनेसमैन छोटे बिजनेसमैन डजेंट मैटर, इवन जो आपके मर्चेंट्स हो गए, ठीक है ना, मर्चेंट हो गए, कोर्ट में काम करने वाले लोग हो गए, ठीक है, देन आपका लॉयर्स वगैरह हो गए, कौन हो गए, लॉयर्स वगैरह। देन इसमें आपका जो खेती किसानी करते हैं पीजेंट्स हो गए, ठीक है, और आर्टिसंस हो गए। आपको पता है ना पहले मिट्टी के बर्तन ही चला करते थे, तो ये लोग कहलाते थे आर्टिसंस, ठीक है। और जो सर्वेंट्स वगैरह हुआ करते थे, है ना, जो कि और लेबर क्लास हुआ करती थी, सर्वेंट्स हुआ करते थे, या फिर ऐसे लोग पीजेंट्स बोलते हैं उन लोगों को जिनके पास में ज़मीन हुआ करती है और वो अपना ही खेत जो है जोतते हैं। फिर आते हैं और भी छोटे स्मॉल स्मॉल पीजेंट्स या फिर लैंडलेस लेबर्स होते हैं जिनके पास में लैंड ही नहीं है, वो लोग क्या कर रहे हैं बेचारे, अपना जैसे तैसे किसी और की ज़मीन पे काम करके अपना काम चलाते हैं, उन लोगों को क्या बोला जाता है, लैंडलेस लेबर्स, ठीक है। तो ये लोगों वाली क्लास थी, लैंडलेस लेबर थे ये। नाउ अब हुआ क्या यहाँ पे फ्रेंच सोसाइटी में, इनका एक यहाँ पे नियम हुआ करता था कि पहले और सेकंड स्टेट से हमें क्या नहीं लेना, टैक्स नहीं लेना, ठीक है। जबकि ये जो थर्ड वाला स्टेट है, इससे ही हमें क्या लेना है, टैक्स लेना है, इससे ही हमें यहाँ पे ग्रेन भी लेना है, यानी कि जो आपका वीट वगैरह है, ग्रेन भी आप इसी से लोगे, फ्रूट भी इसी से लोगे, पैसा भी इसी से लोगे, यानी कि टोटल मिला के इस क्लास की हालत खराब कर दी है ना, पैसा पूरा खींचो खींचो, पैसा निचोड़ लो इस क्लास से पूरा, ये हालत चल रही थी। बिकॉज आप टैक्स अब ऊपर वाले दोनों से ले नहीं रहे हो, तो टैक्स कहाँ से लोगे, अपना पैसा तो चलाना है ना, ऊपर से आपके ऊपर तीन बिलियन लीवर्स का यहाँ पे क्या हो गया है, पूरा का पूरा डेप्ट आ गया है, है ना। अब यार मजे की बात यह है कि यहाँ पे सिर्फ ये टैक्स इन लोगों से सिर्फ टैक्स ही नहीं ले रहे हैं, यहाँ पे इन लोगों से टैक्स ये चर्च वाले भी ले रहे हैं। ये जो चर्च वाले क्लर्गी लोग दिख रहे हैं ना आपको, ये लोग भी इन लोगों से कुछ टैक्स लिया करते थे। इसके बारे में भी आपको बात करनी है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। तो सबसे पहले बात करूंगा, आपको यहाँ पे दो बातें देखनी है। एक हुआ करता था यहाँ पे टिथ, ठीक है ना, क्या होता था टिथ, और एक होता था टेल। अब देखो दोनों में क्या मतलब था। टिथ का मतलब क्या था, ये वो टैक्स हुआ करता था जो कि आपका चर्च लिया करता था, ठीक है ना, tax taken by church, taken by church. अब ये जो टैक्स है वो चर्च लिया करता था और आपकी जितनी भी पैदावार हुई है एग्रीकल्चर में उसका वन टेंथ चर्च रख लेता था। सपोज करो आपने hundred, hundred kilogram of wheat अपना प्रोड्यूस करा, उसमें से वन टेंथ यानी कि दस हिस्सा जो है आपका यहाँ पे पादरी ने रख लिया, अपना क्लर्गी ने रख लिया या फिर आपके चर्च ने रख लिया। बाकी जो टेल होता था वो क्या कहता था कि भाई ये आपका जो भी डायरेक्ट टैक्स है, अब देखो एक टैक्स तो यहाँ पे दे दिया बंदे ने, अब जो बाकी का टैक्स है वो उसे स्टेट को भी देना है, यानी कि जो आपकी कंट्री है, कंट्री है या फिर आपका स्टेट है उसको भी टैक्स देना पड़ता था। तो डायरेक्ट जो आप उस कंट्री को टैक्स दे रहे हो या फिर फ्रांस को दे रहे हो या फिर राजा को जो टैक्स दे रहे हो आप, उसे बोला जाता था टेल। तो याद रखना चर्च वाला टिथ वो जो कि वन टेंथ हुआ करता था और बाकी का आपको टेल को देना है। क्लियर है इतनी सी बात? अरे बोलो हाँ, ठीक है, हाँ बोलना बहुत ज़रूरी है। नाउ मैंने आपको देखो कितने शॉर्ट में पूरी की पूरी कहानी समझा दी, ज़्यादा टाइम वेस्ट अभी हमें करने की ज़रूरत नहीं है।
आई होप आपको क्लैरिटी भी आती जा रही होगी, है ना। तो अब क्या है बेसिकली, अगर मैं आपसे पूछूं कि जो सॉल्ट पे टैक्स लग रहा है, यानी कि जो बेसिक खाने पीने की चीज़ें उन पे टैक्स लग रहा है, तो वो कौन किसमें आएगा? तो ये सब आपका टेल में ही आएगा, है ना। सिर्फ चर्च के लिए आपका किसमें आता है? टिथ में आता है। अब दूसरा यहाँ पे बात क्या हुई कि इसके पास, किंग के पास में खजाना है नहीं, ठीक है, कर्ज चढ़ा हुआ है। तीसरी बात यहाँ पे ये वर्साइल्स जो इसका पैलेस था पूरा का पूरा राजपाट चलाना है। चौथी बात जो आपका बेसिक रेगुलर एक्टिविटीज़ होती हैं किसी भी गवर्नमेंट की या फिर राजा भी है तो वहाँ पे चर्च आपको क्या बोलते हैं कोर्ट्स वगैरह चलाने हैं, तो उस कोर्ट में सैलरी भी देनी पड़ेगी लोगों को, तो वो सब खर्चा भी चलाना है। तो ये खर्चे बहुत बढ़ गए और इस खर्चे को टैकल करने के लिए उसने इन लोगों पे बिल्कुल चूसने लायक यहाँ पे सिक्सटी परसेंट के ऊपर यहाँ पे टैक्सेस लगा दिए, ठीक है। अब ये टैक्सेस लगा दिए तो लगा दिए, आगे देखना सिक्सटी परसेंट तो ये ले रहा है, वन टेंथ ये ले रहा है। इसके बाद में क्या हुआ कि जो आबादी हुआ करती थी फ्रांस की, ध्यान देना यहाँ पे 23 मिलियन हुआ करती थी, ये फैक्ट भी पूछा जा सकता है, 23 मिलियन हुआ करती थी एट द टाइम ऑफ 1714। लेकिन जैसे ही आपका ये टाइम आता है, ये आपका 1715 के टाइम थी बेसिकली, और फिर जब आपका टाइम आता है 1789 का, तो ये पॉपुलेशन हो जाती है आपकी बढ़ के 28 मिलियन। तो आप देख रहे हो पॉपुलेशन बढ़ रही है, और अगर ये आपका इतने साल में ही पॉपुलेशन बढ़ी यानी कि जवान पॉपुलेशन ही है, है ना, तो ये जो एक्स्ट्रा 5 मिलियन पॉपुलेशन का बर्डन आ रहा है, ये एक बर्डन बढ़ गया, ठीक है, भुखमरी ज़्यादा बढ़ेगी अब। और यहाँ पे आपके पास में रिसोर्सेस है नहीं। दूसरा चीज़ क्या हुआ यहाँ पे कि हार्वेस्ट जो था, यानी कि जो खेती बाड़ी चल रही थी वो बहुत ख़राब निकल के आती है। आधा इन्होंने जो सिक्सटी परसेंट के ऊपर था वो तो टैक्स में दे दिया, ठीक है ना। अब लोगों के पास खाने के लिए पैसा नहीं, ठीक है ना, लोग जो है ब्रेड भी नहीं ले सकते थे, उसकी प्राइसेस भी बहुत हाई हो गई थी। ब्रेड चलती है वहाँ पे, वो जो बड़ी सी ब्रेड, एक्चुअली में जो ब्रेड होती है ना वो रोटी को नहीं बोलते, ब्रेड होता है इतना बड़ा लोफ, ठीक है ना, एक पूरा लोफ होता है, फिर उसको कट करते जाओ करते जाओ करते जाओ, ब्रेड निकलती जाएगी, ठीक है। आ, तो खैर यहाँ पे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या आ गया, क्राइसिस आ गया, हर तरफ से यहाँ पे दिक्कत हो रही थी। और कहीं ना कहीं यहाँ पे फिर क्या हुआ, आ, खाने पीने को पैसा था नहीं, फिर यहाँ पे आ गया एपिडेमिक, ठीक है ना, क्या आ गया, एपिडेमिक। अब देखो आपने आज के टाइम पे एक वर्ड सुना होगा पेंडेमिक। पेंडेमिक का मतलब क्या होता है कि जब आपका पूरे विश्व भर में कोई बीमारी फैल जाए, ठीक है ना, जब वैश्विक आपदा बन जाए तो उसको पेंडेमिक बोलते हैं। लेकिन अगर किसी कंट्री के अंदर कोई डिसीज फैला हुआ है पूरे कंट्री में तो उसको एपिडेमिक बोला जाता है, यानी किसी पर्टिकुलर रीजन में है, ये पूरे विश्व भर में नहीं फैला हुआ है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एपिडेमिक बोलते हैं, राइट। um, um, कहाँ पे था यार मैं, हाँ, तो ये एपिडेमिक हो गया आपका, um, समझ में आ गया एपिडेमिक और पैंडेमिक, तो अपनी कहानी यहाँ तक हो गई। अब समझना यार, जब ये एपिडेमिक आ गया, सब लोग बिल्कुल कंगाली में आ चुके हैं, खाने के लिए खाना नहीं है, अपना टैक्स दिए जा रहे हैं, तो हुआ क्या, एक, एक पॉइंट पे जाके हर चीज़ का एक थ्रेशोल्ड होता है, यानी कि एक पॉइंट पे जाके आदमी कहीं ना कहीं गुस्सा करेगा ही, उसे आप कितना दबाओगे। तो क्या हुआ कि यहाँ पे अब डेट आती है फोर्टीन्थ जुलाई, फोर्टीन्थ जुलाई 1789 की। अरे बोलो हाँ, बात समझ में आती है क्या, कौन सी डेट आ गई है, फोर्टीन जुलाई 1789। अब ये जो लोग थे, 7000 लोगों की भीड़ यहाँ पे क्या करती है, निकल के आती है यहाँ पे और अपना एक पार्टी बनाती है, ठीक है, यानी कि एक गुट बनाते हैं ये, जिसको एक, किसको क्या बोला जाता है, पीपल्स मिलिशिया, ठीक है ना, पीपल्स मिलिशिया या फिर मिलिटिया बोल दो, डजेंट मैटर। जो मिलिट्री होती है बेसिकली उसको फ्रेंच में ऐसे बोलते हैं मिलिशिया करके, जो मिलिट्री फॉर्म करी इन लोगों ने, आप, जो आम लोग थे इसमें, ठीक है ना, ज़्यादा कुछ वैसे लोग नहीं थे, आम लोग थे, लेकिन ये आर्म्स और एम्यूनिशन जो था, यानी कि जो आपका गोला बारूद था, उससे सुसज्जित थे, ठीक है, हिंदी में। एंड uh, इन लोगों ने हमला कर दिया यार, कहाँ पे किया तो अब देखना, ये जो राजा था, एक तो इसका किला था, किला कौन सा था, चलो किले का नाम बताओ, ठीक है, जो मैंने आपको वर्साइलिस बताया। नाउ इनकी एक जेल हुआ करती थी जो कि बहुत बड़ी बड़ी, बड़ी लंबी ऊंची सी जेल थी, उसको फोर्टिफाइड पूरा किले टाइप की वो जेल हुआ करती थी। उस जेल का नाम क्या था, तो वो आप याद रखना, बैस्टिल, ठीक है ना, क्या नाम था उस जेल का, बैस्टिल करके उस जेल का नाम था। और इस जेल पे यहाँ पे इन सात हज़ार लोगों ने आक्रमण कर दिया। अब खैर यार वो जेल नाम की थी, अब पता है आपको किंग के पास भी पैसा नहीं है, तो उसमें बस सात ही लोग थे, ठीक है ना, प्रिजनर्स जो थे वो सात ही लोग थे। इन लोगों ने क्यों हमला किया कि इन्होंने सोचा यहाँ पे इनको क्या मिलेगा, आर्म्स एंड एम्यूनिशन मिलेगा, यानी कि शस्त्र वगैरह मिलेंगे, अस्त्र शस्त्र, और उससे फिर ये जो है वहाँ पे टाउन हॉल में जाके उसके किंग के ऊपर हमला कर देंगे, ठीक है। अब हुआ क्या, आर्म्स वगैरह इनको यहाँ पे ज़्यादा मिले नहीं, क्योंकि वैसे भी अब किंग बेचारा खुद वहाँ पे गरीब बैठा है, गरीब तो नहीं बैठा लेकिन खुद लुटा पिटा बैठा है, तो उसके पास भी ज़्यादा पैसा था नहीं। नाउ ये सब सिनारियो हुआ कौन सी तारीख को, फोर्टीन जुलाई सेवनटीन एट्टी नाइन। और फिर आगे चल के मैं आपको इसकी कहानी अभी थोड़ी देर बाद रिज्यूम करूंगा। यहाँ तक के सारे सिनारियो आपको समझ में आ गए। चलो एमसीक्यूज पे बढ़ते हैं। अब अगर आपसे मैं ये वाला क्वेश्चन पूछूं तो इसका आंसर आप क्या कर दोगे, फोर्टीन जुलाई सेवनटीन एट्टी नाइन, फटाफट से हो गया ना। देखो इसी में आपकी ऐसी सारी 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 चीज़ें कर लेंगे। नाउ सेकंड वाले क्वेश्चन में देखो इसका आंसर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन पूछ रहा है कि सात हज़ार आदमी और औरतें जो इकट्ठे हुए थे फ्रंट टाउन हॉल के सामने, उन लोगों ने क्या बनाया था, तो पीपल्स मिलिशिया बनाया था। देन आपका अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो <coughs> अब देखो यहाँ क्या है, finally a group of several hundred people marched towards the dash part of the city and stormed the fortress prison the Bastille. अब देखो यहाँ पे मैंने आपसे बताया था ना, एक किले जैसे यहाँ पे इनकी प्रिजन हुआ करती थी, जहाँ पे क्या था, वहाँ पे आपका एम्यूनिशन रखा था, क्या नाम था उसका, बैस्टिल था। तो इन्होंने सिटी के कौन से हिस्से से हमला किया था, अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इन्होंने किया था ईस्टर्न हिस्से से हमला, ठीक है ना। अब मैंने आपको जो बेसिक इसमें आपको पूरा एक समझ मैंने आपकी यहाँ पे डेवलप कर दी है कि क्या-क्या हो रहा है। अब जो भी फैक्ट वाली चीज़ है वो एमसीक्यूज में भी कवर कर लेंगे और मैं आपको एक्स्ट्रा चीज़ें ही बताता जाऊंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है अब सब कुछ। चलो फोर्थ वाले क्वेश्चन पे आते हैं। Now coming to the fourth question हमारे पास में है, why was the fortress prison the Bastille hated by all. अब यहाँ पे ये जो आपका बैस्टिल था, सब लोग इससे हेट क्यों करते थे, घृणा क्यों करते थे? It stood for despotic power of king because of dictatorship, aristocracy या फिर नन ऑफ दीज। तो ये जो आपका बैस्टिल था ना, ये यहाँ पे डेस्पोटिक पावर ऑफ किंग ही दिखाता था, यानी कि ऐसा दिखाता था कि यहाँ पे किंग ही सबसे बड़ा है, उसके ऊपर आप कुछ नहीं कर सकते, उसके ऊपर एक्शन नहीं ले सकते, वो आपको जितना चाहे दबाता रहेगा। तो ये बेसिकली इस चीज़ का यहाँ पे सिग्निफाई करता था इसको, ठीक है ना। तो लोगों ने क्या कहा, ये बैस्टल जो जेल है इसको ही सबसे पहले तोड़ो। और पता है आपको ये जो बैस्टल जेल तोड़ दी गई ना जब, तो इसके जो हिस्से थे, यानी कि जो इसका खंडहर के बाद जो इसके हिस्से पड़े हुए थे वो लोगों को दे दिए गए कि आप लोग इसको हिस्सों को ले जाओ और याद रखना कि हम लोगों ने इस किंग की जो प्राउड था या इस किंग की हमने क्या बोलते हैं उसको, अभिमान को तोड़ दिया है, ठीक है, घमंड को तोड़ दिया है हिंदी में, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी आई होप समझ में आ रहा होगा। नाउ अब देखो, what was the main protest by the people. यहाँ पे लोगों ने सब जो मेन प्रोटेस्ट है वो किस वजह से किया था? प्राइस ऑफ ब्रेड बढ़ गई थी, बिहेवियर ऑफ किंग की वजह से, या फिर पॉवर्टी ऑफ पीपल की वजह से, या फिर आपका हाई टैक्सेस की वजह से। अब देखो यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें ही करेक्ट हैं, लेकिन यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा? जो मेन था रीजन प्रोटेस्ट का, क्या पूछा जा रहा है, what was the main reason, main reason of protest by the people. तो समझना यहाँ पे मेन जिसका जो रीजन पड़ा ना, यानी कि जो ताबूत की आखिरी कील थी वो थी यहाँ पे प्राइस ऑफ ब्रेड। पॉवर्टी लोगों के पास पहले से थी, हाई टैक्सेस पहले से हो रहे थे, बिहेवियर ऑफ किंग जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे र्यूड था, ठीक है। इवन यहाँ पे एक पेंटिंग बनाई गई, उस पेंटिंग में क्या बोला गया, जो किंग है या फिर जो अपर क्लास के लोग हैं या फिर आपका जो प्रीस्ट हैं, चर्च वगैरह के लोग हैं, वो हैं स्पाइडर, और यहाँ पे ये जो छोटे मोटे लोग हैं वो क्या है, आपका फ्ली है। तो बेसिकली स्पाइडर क्या करता है, फ्ली को यहाँ पे तड़पाता है, इसके बाद में मार देता है, ठीक है, फंसा के, और उसको खा जाता है। तो यही यहाँ पे एक कैटेगरी दी गई थी किसको, किंग को, या फिर जो मोनार्क्स थे, या फिर आपका जो दो क्लासेस के लोग थे, ठीक है ना। और बाकी ये जो थर्ड क्लास थी उसको फ्ली का यहाँ पे एक तरीके से आ, वो बोलते हैं ना कि ऐसा डिफाइन किया गया इस तरीके से, ठीक है। देन यहाँ पे मेन रीजन आपको समझ में आया, जो प्राइस ऑफ ब्रेड थी वो जैसे जैसे बढ़ गई, और यहाँ पे आपने देखा लास्ट में क्या हुआ, प्राइस ऑफ ब्रेड बढ़ गई, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, तो वो प्रोटेस्ट फिर लोगों को यहाँ पे करना पड़ गया। देन अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who said the task of representing the people has to be given to the rich. अब क्या पूछ रहा है यहाँ पे, एक पर्सन था जिसने बोला था कि जो लोगों को रिप्रेजेंट करने का टास्क है वो सिर्फ अमीरों के पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये किसने बोला था, ध्यान देना, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपका स्टेटमेंट है। और ये दिया था जीन पॉल मैरेट ने, ठीक है ना, किसने दिया था, जीन पॉल मैरेट ने दिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। चलो इसके बाद अब मैंने आपको वहां तक की कहानी बता दी ना, रिवॉल्ट कैसे हुआ, क्या डेट तक हुआ। अब उसके आगे मैं आपको थोड़ा सा लेके चलता हूँ, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पे जो है आपका, इन लोगों ने रिवॉल्ट तो किया यार, लेकिन वो काफ़ी छोटे स्केल पे ये रिवॉल्ट था, अकेले सात हज़ार लोगों से ये लोग क्या ही उखाड़ लेते, लेकिन तब भी किंग तक इन्होंने एक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश करी, लेकिन वो अच्छे से पहुंची नहीं, ठीक है ना। किंग ने सोचा हमने तो इनको दबाई दिया है, बट ये कहानी यहाँ पे रुकी नहीं। अब हुआ क्या कि ये जो आपका रिवॉल्ट हुआ था अपना 14 अप्रैल एटीन, सेवनटीन एट्टी नाइन में, इसके बाद में जस्ट बाद में ही कुछ महीनों बाद अराउंड मई में इसने क्या किया, लुइस सिक्सटीन्थ ने, इसने कहा कि टैक्सेस को क्यों ना और ज़्यादा बढ़ाया जाए, ठीक है ना। अब बताओ किसी की कमर टूटी हुई है, आप उस पर और भी बोझ डाल दो तो वो अगला आदमी वैसे पहले ही रिवॉल्ट कर चुका है, उसे और गुस्सा आएगी। अब इसी बीच इस सिनारियो में चल क्या रहा था ना कि इस, अ, 1789 के टाइम पे यहाँ पे जो मैंने आपको थर्ड स्टेट बताया, जो थर्ड स्टेट था इसमें कुछ लॉयर्स भी थे, कुछ कोर्ट्स के लोग भी थे, तो जो कुछ लोग ऐसे भी थे जो एजुकेटेड थे, ठीक है ना। अब जो एजुकेटेड लोग हैं वो यहाँ पे कहीं ना कहीं सवाल उठाने लगे कि जो फर्स्ट और सेकंड वाले स्टेट हैं इन लोगों पे तो आप कुछ नहीं कर रहे हो, ये लोग तो नोबल मैन हैं, इन लोगों को यहाँ पे अलग से इतने प्रिविलेजेस क्यों दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये धीमे धीमे आवाज़ उठने लग गई। यहाँ पे कई सारे ऐसे व्यापारी हुआ करते थे जिन्होंने कि यहाँ पे अदर कंट्रीज़ के साथ क्या करा, अ, व्यापार करना शुरू कर दिया और धीमे धीमे वो भी रिच हो गए। तो उन्होंने भी अपने अपने संगठन बनाए और बोले कि ऐसा कैसे कर सकते हो आप, ये तो मतलब भेदभाव वाली बात हो गई, ठीक है। तो अब देखो यहीं पे दो तीन फिलोसफर और निकल के आते हैं, ये सब बातें चली रही थी तो यहाँ पे दो तीन फिलोसोफर निकल के आते हैं, ठीक है। देखो पहले यहाँ पे हो जाते हैं एक तो आपके लॉक, ठीक है ना, क्या हो जाते हैं, एक लॉक थे, दूसरे थे जीन। अब ध्यान देना ये कौन है, जीन रूसो हैं, ठीक है ना, क्या है, जीन रूसो। अब ये जो जीन रूसो थे, लॉक थे और एक और थे यार, इनका नाम क्या था, मोन्टेस्क करके थे शायद, है ना, हाँ मोन्टेस्क ही थे, मोन्टेस्क। अब इनकी स्पेलिंग जो है वो डिफर कर सकती है, अब नाम में थोड़ा सा इनका Q U I E U होता है, ठीक है, तो ये मोन्टेस्क थे। अब बेसिकली हुआ क्या, इन तीनों लोगों ने एक बात कही कि जो भी आप यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं या फिर लोगों के पास क्या होना चाहिए, एक तो इक्वलिटी का राइट होना चाहिए, ठीक है ना, ये बात इन्होंने करी। और इन्होंने कहा ये गलत बात है कि आप कुछ को स्पेशल राइट दे रहे हो, कुछ से पूरा का पूरा टैक्स लिए जा रहे हो। और हुआ क्या कि यहाँ पे एक्चुअली में ये जो लोग हुआ करते थे ना थर्ड स्टेट वाले, यही इस पूरी कंट्री में अराउंड 80% टू 90% थे पॉपुलेशन में, ठीक है। और मैंने आपको बताया भी पॉपुलेशन बढ़ी थी बहुत ज़्यादा, तो उसमें जो बहुत बड़ी पॉपुलेशन थी ना वो भी थर्ड स्टेट की थी। नाउ अब ये तीनों लोग थे, इनकी यहाँ पे फिलोसफी इन्होंने अपनी अपनी दी। लॉक ने क्या कहा, मैं आपको दो तीन बातें बताता हूँ, वो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। अब लॉक ने यहाँ पे एक लिखा, देखो लॉक की बात कर रहे हैं, कहाँ लिखूं, थोड़ा सा यहाँ पे लिख देता हूँ। इन्होंने एक बुक दी थी यहाँ पे, two treaties, two treatise of government, ठीक है। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि जो टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट है वो किसने लिखा या फिर किसने दिया बेसिकली, ठीक है, who gave the two treatise of government, तो इसने ये दिया था आपका लॉक ने, ठीक है। इसमें इन्होंने क्या बोला कि आपका जो एब्सोल्यूट राइट दे रहे हो आप, जो मोनार्क है ना, यानी कि यहाँ पे जो आपके जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोग हैं, इनको जो आप स्पेशल राइट दे रहे हो ये नहीं देने चाहिए, ठीक है, ये बात इन्होंने कही। फिर बाद में रूसो आगे आए, रूसो ने कहा कि भाई सही बात है, और ये रूसो लेके चले अपनी बात किसमें, इन्होंने क्या कहा, वेट अ सेकेंड यार, ये पेन को कुछ गड़बड़ हुई है, इसका हमें कलर चेंज करना पड़ेगा। देखो ग्रीन लेते हैं। तो यहाँ पे रूस ने क्या कहा कि भाई जो आपका सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वो लोगों के बीच में और उनके रिप्रेजेंटेटिव के बीच में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पे बेसिकली जो रिप्रेजेंटेटिव बनाते थे ना ये लोग, तो ये फर्स्ट और सेकंड क्लास से रिप्रेजेंटेटिव बना देते थे। अब हुआ क्या, लोग तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा आपके 80 टू 90 परसेंट थर्ड वाले में, टैक्स आप उनसे ले रहे हो, रिप्रेजेंटेटिव के नाम पे आप इन दोनों को लेके आ गए। तो उन्होंने यही कहा कि भाई रिप्रेजेंटेटिव भी कहाँ से हो, भाई सोशल कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए एक तरीके से लोगों के और रिप्रेजेंटेटिव के बीच में। अब ये वाला जानते ही नहीं है इनके बारे में, थर्ड वालों के बारे में, तो वो क्या ही रिप्रेजेंट करेगा। तो ये बात यहाँ पे आपकी रूसो ने बोली। ध्यान देना कौन क्या बात बोल रहा है, क्वेश्चन यहाँ से ऐसे सीधे गिरते हैं। मोंटेस्क ने अब क्या कहा, देखो मोंटेस्क का यहाँ पे लेकर के था स्पिरिट ऑफ लॉज, ठीक है ना, द स्पिरिट ऑफ लॉज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपका डायरेक्ट भी आ सकता है, द स्पिरिट ऑफ लॉज। अब बेसिकली ये जो मोंटेस्क थे, इन्होंने बात करी यहाँ पे जो आज के टाइम पे फॉलो किया जाता है, तीन चीजें, लेजिस्लेटिव, आप अगर इंडिया में भी देखो तो क्या है, लेजिस्लेटिव है, फिर एग्जीक्यूटिव है और फिर आपका जुडिशरी है। ये तीन सिस्टम के बारे में इन्होंने बात करी। इन्होंने कहा भैया राजाशाही का जो राजा लोग बन तानाशाही करते हैं, आपको इससे बढ़िया लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी बनाना चाहिए, जैसा कि यूएसए में फिर इसको फॉलो किया गया। मोंटेस्क ने इसके बारे में बताया और यूएसए में फॉलो हो गया। ये देख के फ्रेंच वाले लोग और चल गए, भाई ये बताओ हमारे देश में ये राजा अभी तक बैठा हुआ है, इतना टैक्स बढ़ाया जा रहा है और यूएसए जो यूएसए जो कि अभी अभी आज़ाद हुआ है उसने अपने यहाँ पे ये तीनों लागू भी कर दिए, तो ये और बड़ी दिक्कत हो गई, ठीक है। तो ऐसे ऐसे जो है रोष बढ़ता रहा लोगों में। नाउ अब क्या हुआ यहाँ पे, आ, देखो ये जो लुई सिक्सटीन था इसके दिमाग में इतनी सी बात नहीं घुसी कि तुम्हारे राज्य में इतनी ज़्यादा यहाँ पे सिनारियो चल रहा है बेकार, और तुम उसी टाइम लेके आ जाओ। इसने क्या करा, यहाँ पे डेट थी फिफ्थ ऑफ मई 1789, जहाँ पे डेट लिख रहा हूँ इसका मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस डेट पे लुई सिक्सटीन ने क्या करा कि भाई ये लेके आ गया अपना, आ, इसने कहा कि रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाओ, क्योंकि एक असेंबली बुलाई जाती थी, ठीक है ना। क्या होता था, असेंबली बुलाई जाती थी, और जितने भी स्टेट है ना पूरे देश में आपके तीन स्टेट हैं, first state, second state, third state, बहुत ही अच्छे से समझ लेना। इन तीनों स्टेट की यहाँ पे क्या होती थी, असेंबली होती थी। जैसे कि आपको कोई नया टैक्स लेके आना है या फिर टैक्स बढ़ाना है तो क्या होता था, एक असेंबली बुलाते थे, फिर उस पर वोटिंग वगैरह ली जाती थी। और ऐसा कुछ, ये एक टाइप से आप ये समझ लो जो स्टेट जनरल था, ये से बोला जाता था स्टेट्स जनरल, ठीक है। ये जो असेंबली हुआ करती थी इसका नाम क्या था, स्टेट्स जनरल इसका नाम था। तो बेसिकली क्या होता था, हर क्लास से लोगों को बुलाया जाता था, उनका एक वोट सा लिया जाता था और फिर कोई भी निर्णय लिया जाता था। अब देखो यहाँ पे अब मजे की बात क्या है, आप सोच रहे हो कि सर बढ़िया तो है, सबका वोट लिया जा रहा है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। लेकिन होता क्या था कि 300-300 मेंबर आते थे। जैसे कि यहाँ से आपके इस, इस 1789 में जो मेंबर आए उनकी बात कर रहा हूँ मैं, 300 मेंबर आ गए, ठीक है।
और फिर आपके 300 मेंबर सेकंड क्लास से आगे थर्ड क्लास से आए थे 600 मेंबर्स, ठीक है ना। 600 मेंबर नहीं, रिप्रेजेंटेटिव, क्योंकि ये सारे के सारे क्या थे, रिप्रेजेंटेटिव। अब ये 300 लोग क्या हैं, पहली वाली स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव हैं, बाकी के 300 सेकंड वाले स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव, और जो थर्ड क्लास जो कि सबसे ज़्यादा यहाँ पे आपको टैक्स भी दे रही है, सब कुछ दे रही है और मार भी यही खा रही है, उसके थे यहाँ पे 600 रिप्रेजेंटेटिव, जो कि क्या थे, एजुकेटेड लोग थे। मैंने आपको ऊपर बताया था ना, एजुकेट हो गए थे ये वाले लोग, इसमें कुछ लोग एजुकेटेड हुआ करते थे, तो ये लोग यहाँ पे इनके रिप्रेजेंटेटिव बन के आए थे। और इवन जो यहाँ पे किसान लोग थे जो कि पढ़े लिखे नहीं थे, पीजेंट्स थे, लेबर वगैरह थे, इनको तो अंदर भी नहीं घुसने दिया। अच्छा, ये असेंबली चल कहाँ पे रही थी? ये असेंबली चल रही थी वर्साइल्स में। बताया था ना मैंने, इसका जो पैलेस था उसको क्या नाम था उसका, वर्साइल्स था। तो वर्साइल्स के अंदर ये वाली आपकी असेंबली जो है चलने लग रही थी। नाउ क्या हुआ कि अब यहाँ पे जब ये मीटिंग हुई तो यहाँ पे ने 300 लोगों को बैठा दिया गया। 300 लोग यहाँ पे बैठे हैं, 300 लोग यहाँ पे बैठे हैं, फर्स्ट क्लास वाला, ये सेकंड स्टेट वाला। अब जो थर्ड स्टेट के लोग हैं वो यहाँ पे खड़े हुए हैं इनके चारों तरफ, 600 लोग हैं बेचारे के पास सीट भी नहीं, सीट भी नहीं दी गई इनको, यहाँ पे खड़ा कर दिया गया। अब वोटिंग कैसे होती थी ना, इन्होंने कहा कि जो 300 लोग हैं इनका एक वोट होगा, इन 300 लोगों का एक वोट होगा और इन 600 लोगों का भी एक वोट होगा, समझ रहे हो? यानी कि यहाँ पे फर्स्ट क्लास वाले जो भी बोलेंगे उनका एक वोट, सेकंड वालों का एक वोट, और जो थर्ड स्टेट है उसका भी एक वोट ही माना जाएगा। अब इन लोगों ने क्या कहा थर्ड क्लास वालों ने कि भाई आप अगर ये एक एक वोट ले रहे हो ना, तो जितने भी मेंबर्स यहाँ पे आए हैं, यानी कि जितने भी रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका एक एक वोट मानो ना, यानी कि यहाँ पे तीन, अब ये क्या हुआ कि यहाँ पे टोटल तीन वोट निकल के आएंगे, इन तीन वोट में से दो वोट तो यही बोलेंगे ना कि टैक्स बढ़ा दो, क्योंकि इनको तो टैक्स देना ही नहीं है, सब राजा की चेले चपाटे हैं, है ना। तो थर्ड वालों ने कहा कि आप ऐसा करो कि हर एक मेंबर को राइट दो ना कि एक एक वोट वो सब लोग दे पाए, यानी कि जिससे कि आपके टोटल वोट कितने हो जाएंगे 1200। फिर आप उसमें देखो कि टैक्स बढ़ाना चाहिए नहीं बढ़ाना चाहिए। लुइस सोलहवें ने कहा कैसे भाई तुम ये थ्योरी कैसे दे रहे हो? इन्होंने कहा कि यही थ्योरी तो यहाँ पे दी है। किसने दी है? रूसो ने। रूसो ने जो है वो ये तो कहा था कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए रिप्रेजेंटेटिव के बीच में, यानी कि रिप्रेजेंटेटिव की बात तो सुनो जो आया है यहाँ पे लोगों की तरफ से, ठीक है। तो ये बातचीत हो गई। अच्छा, ये पीजेंट्स को अंदर नहीं घुसने दिया गया, तो इनके चालीस हजार लेटर यहाँ पे आए थे, ठीक है ना, चालीस हजार लेटर को लेके आए थे ये छह सौ लोग इनकी प्रॉब्लम्स को लेके, ठीक है। तो ये बात हुई यहाँ पे। अब राजा यहाँ पे माना नहीं, उसने कहा नहीं हम तुम्हारी बात तो बिल्कुल नहीं मानेंगे, ठीक है। अब भाई राजा भी कितना बीस बाईस साल का, क्या ही करेगा, ठीक है। तो अब जब भाई यहाँ पे राजा ने इनकी बात मानी नहीं कि हम ऐसा नहीं करेंगे, तो इन्होंने कहा अब कोई मतलब ही नहीं है, अगर हम यहाँ पे वोट दे भी देंगे, अगर हम वोटिंग पे मान गए तो टैक्स पूरे बढ़ जाएंगे, क्योंकि ये तो बैठा है हमें खाने के लिए, है ना, खा जाएगा ये हमें। तो ये सिनारियो चला, तो ये लोगों ने वॉकआउट किया, यानी कि वहां से ये लोग बाहर निकल गए। और फिर यहाँ पे डेट आती है आपकी ट्वेंटियथ जून की, ठीक है ना, देख रहे हो ना कौन सी डेट आ गई, ट्वेंटियथ जून। इस दिन क्या हुआ कि इन लोगों ने, ये लोग इकट्ठे होते हैं असेंबली हॉल में, ठीक है। कहाँ पे इकट्ठे हुए? हॉल में ये इकट्ठे होते हैं। कौन से हॉल में, तो ध्यान देना, इंडोर टेनिस कोर्ट, इंडोर टेनिस कोर्ट, ठीक है ना, इंडोर इंडोर टेनिस कोर्ट जो कि वर्साइल्स के अंदर ही था। मैंने कहा ना वर्साइल्स बहुत बड़ा ये आपका पैलेस हुआ करता था, बहुत बड़ा महल हुआ करता था, उसमें एक इंडोर टेनिस कोर्ट था, वहां पे ये सभी लोग इकट्ठे हुए जितने भी असेंबली के लोग थे, और इन्होंने यहाँ पे क्या करा कि शपथ खाई कि जब तक ये फ्रांस के लिए क्या नहीं कर देंगे, कॉन्स्टिट्यूशन तैयार नहीं कर देंगे, क्योंकि इन्होंने देखा भाई अमेरिका वगैरह सब जगह कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहे हैं, हम ऐसे पीछे बैठे हुए हैं, तो इन्होंने कहा कि फ्रांस के लिए जब तक हम कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना देंगे हम अलग नहीं होंगे, ठीक है। ये इन्होंने यहाँ पे शपथ ली। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि यहाँ पे फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए शपथ कब ली गई, तो ट्वेंटी जून को ली गई थी, जो लोग वहां से वॉकआउट किए थे, और इंडोर टेनिस कोर्ट में ली गई थी वर्साइल्स के। अरे क्लियर है क्या इतनी सी बात, फटाफट से हाँ बोलो, ठीक है। और दूसरी बात जो इनके मुद्दे में थी वो ये थी कि जो मोनार्क हैं, यानी कि ये जो मोनार्क लोग हैं जो ऊपर बैठे हुए हैं, इनकी पावर्स को लिमिट करना, ठीक है ना, यानी कि जो राजा के राजा लोग हैं इनकी पावर को भी एक लिमिट कर देना, कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन को इंट्रोड्यूस करो और ये जो राजा बैठा है ना इसकी पावर को कम कर दो, ये बैठा बैठा टैक्स बढ़ाता जा रहा है, ठीक है। ये बात हुई इनके बीच में। और यहीं से दो लोग निकल के आते हैं, एक होता है मीरा ब्यू, ठीक है ना, एक होता है मीरा ब्यू, दूसरा होता है आपका अब्बे सियद, अब्बे सियस करके होता है इसका नाम, ठीक है। तो ये दोनों क्या बोलते हैं यहाँ पे स्पीचेस वगैरह देते हैं। आपसे अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि ये जो आपका मीरा बहू, ये क्वेश्चन जो बनेगा आपका मीरा ब्यू से ही बनेगा, क्योंकि मीरा ब्यू ने जो है ये जो इनका प्रोटेस्ट चल रहा था इसमें बहुत ज़्यादा इसने साथ दिया, जबकि ये नोबल फैमिली से बिलोंग करता था, ठीक है, यानी कि ये अमीर परिवार में पैदा हुआ था, नोबल फैमिली में हुआ था, स्टिल ये इन लोगों का यहाँ पे साथ दे रहा था। तो ये बात है, अगर आपसे पूछ ले कि आ, मीरा ब्यू किसकी तरफ था, तो जो रिवॉल्ट कर रहे थे लोग या फिर जो प्रोटेस्ट कर रहे थे थर्ड स्टेट वाले लोग थे, उनके साथ में था ये, ठीक है। चलो खैर यार, अब ये इतनी सी बात हो गई है, आगे थोड़े सी और बातें बताता हूँ। अब भाई ऐसे चलते चलते यहाँ पे डेट आ गई आपका, ये रिवॉल्ट पूरे इंटरनल होते रहे, पूरे फ्रांस में ये बात फैल गई कि हमें एक कॉन्स्टिट्यूशन अपना इंट्रोड्यूस कराना है, ठीक। अब डेट आती है आपकी फोर्थ ऑफ अगस्त सेवनटीन एट्टी नाइन, ठीक है ना, फोर्थ अगस्त सेवनटीन एट्टी नाइन आ गया। अब यहाँ पे जो असेंबली थी, ये जो असेंबली थी, इसने यहाँ पे एक डिग्री यहाँ पे क्या कर दी, पास कर दी, ठीक है, एक डिग्री पास करी और उसमें इन्होंने क्या बोला कि जो भी आपका फ्यूडल सिस्टम है, ठीक है ना, जो भी आपका क्या है फ्यूडल सिस्टम, फ्यूडल सिस्टम का मतलब क्या था, जो भी आपका टिथ था, ठीक है, किसकी बात कर रहा हूं, टिथ की। अब आपको मैंने बताया है टिथ क्या होता था, जो कि जो भी आप चर्च को यहाँ पे टैक्स देते थे वो क्या कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया। इन्होंने कहा कि यार राजा की मार तो हम पहले देखेंगे, पहले ये जो चर्च वाले हमारे ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं इनको निपटाते हैं। तो क्या किया गया, टिथ जो था आपका वो अबॉलिश कर दिया गया। इवन जो चर्चेस के अंदर यहाँ पे लैंड वगैरह ये लोग लेके बैठे थे, लैंड वगैरह भी ये चर्च लोग रख, चर्च जो है पहले हुआ करते थे ना, वो रख लेते थे लैंड को, तो लैंड वगैरह एक्वायर करे लोगों ने। इससे पता है गवर्नमेंट को कितना एसेट मिला, जो गवर्नमेंट थी इसको यहाँ पे कितने रुपए का एसेट मिला, तो टू बिलियन टू बिलियन लीवर का जो है इसे एसेट मिला जब इसने जो चर्च के संपत्ति थी उसे हासिल कर लिया। तो समझ रहे हो चर्च कितना ज्यादा पैसा दबा के बैठा हुआ था, ये चीज है। नाउ अब फोर्थ अगस्त 1789 को तो इन्होंने ये कर दिया कि भाई जो भी टिथ वाला सिस्टम था वो अबॉलिश हो गया। अगर क्वेश्चन पूछा जाए tithe was abolished in French, uh, in France in which year, तो 1789, डेट थी फोर्थ ऑफ अगस्त। क्लियर है? बोलो हाँ। चलो अब भाई इन्होंने यहाँ पे टिथ का जो सिस्टम था वो तो अबॉलिश करवा दिया, लेकिन मेन एम क्या था, ये जो मोनार्की है यानी कि ये जो किंग के हाथ में पूरी की पूरी पावर है ना, इसको हमें लिमिट करना है। तो अब बात आती है यहाँ पे, बात चलते चलते पहुंच गई 1791 तक। अब 1791 में क्या हुआ, जो फ्रांस का, फ्रांस क्या बन जाता है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन जाता है, ठीक है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे राजशाही तो है, यानी कि राजा तो है, लेकिन एक कॉन्स्टिट्यूशन भी है, पूरी की पूरी पावर राजा के पास नहीं है, तीन अलग जो यहाँ पे आपके सेक्टर्स हैं उनके पास भी है, ठीक है, तीन सेक्टर, तीन इंस्टीट्यूशंस के पास है बेसिकली। क्या थे वो, एक था आपका एग्जीक्यूटिव, एक था जुडिशरी और एक था आपका, अम, क्या बोलते हैं, लेजिस्लेटिव, ठीक है, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव। ये आप लिख लेना, मैं ई जे एल लिख, लिख के चल रहा हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी करा रहा हूँ सारी चीज़ें। तो देखो कितने कम टाइम में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें कवर करके दी हैं, ठीक है। इसके लिए मैं इतनी जल्दी जल्दी भी बोल रहा हूँ कि भाई ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, और भी ज़्यादा करना हो टू एक्स पे लगा के देख लेना, ठीक है, इसमें लॉस हमारे ही होगा बट स्टिल पढ़ लो ज़्यादा, ठीक है। तो अब यहाँ पे यार लेकिन ये जो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन बो, बोला ना, तो ये इतना ज़्यादा मतलब इतना मतलब मज़ेदार था नहीं। देखो क्या था इसमें, इसमें इन्होंने ऐसा बोला जो भी आदमी 25 साल से ज़्यादा का होगा वही वोट कर पाएगा। दूसरी बात की वो उसे टैक्स देना चाहिए जितना तीन लेबर लोग कमाते हैं, ठीक है। कंडीशन देख रहे हो, तीन लेबर, तीन लेबर लोग जो कमाते हैं उस जितना टैक्स भरना चाहिए इसको, और ये 25 साल से ज़्यादा का हो आदमी हो यानी कि मेल हो, ठीक है। ये कंडीशंस थी एक एक्टिव सिटीजन होने की। फिर ये जो एक्टिव सिटीजन हुआ करता था ना, अब ये एक्टिव सिटीजन क्या करता था, आ, ये वोट करके कुछ इलेक्ट, ये वोट करता था कुछ इलेक्टर्स को, ठीक है। क्या किया इसने, कुछ वोट करके अपने इलेक्टर्स खड़े कर दिए। अब अगर मैं आपसे बात करूं एक्टिव सिटीजन, ये 28 मिलियन थे। इन 28 मिलियन ने यहाँ पे आपके 50,000 आदमी जो है ऐसे इलेक्ट करके खड़े कर दिए कि ये हमारे इलेक्टर हैं। अब ये इलेक्टर लोग यहाँ पे नेशनल असेंबली के जो मेंबर थे उनको चुना करते थे, ठीक है ना। नेशनल असेंबली में मेंबर थे कितने, 745। अब ये जो 745 मेंबर हैं इनके पास में पावर हुआ करती थी, लेकिन इनको भी कंट्रोल कौन करता था, जो मिनिस्टर हुआ करते थे और जो आपका राजा हुआ करता था। तो एक काइंड ऑफ यहाँ पे क्या हो गया कि पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। और ये जो एक्टिव मेंबर थे ये एक तो इलेक्टर्स को इलेक्ट करते थे, बाकी का यहाँ पे ये 28 मिलियन लोग मिलके एक जज को भी यहाँ पे इलेक्ट किया करते थे, ठीक है।
जज हो गया। तो यहाँ पे बेसिकली जज क्या हो गया, जुडिशियल हो गया। देन आपका ये जो आपका ये आ, क्या बोलते हैं नेशनल असेंबली और इलेक्टर्स हैं, ये क्या बन जाते थे आपके लेजिस्लेचर बन गए। और ये जो किंग और मिनिस्टर है ये बन जाते थे यहाँ पे एग्जीक्यूटिव, यानी कि सुप्रीम पावर तो किंग और मिनिस्टर के पास ही है, लेकिन यहाँ पे एक काइंड ऑफ जुडिशियरी अलग हो गई, लेजिस्लेचर अलग हो गई। तो पावर का इन्होंने बस डिस्ट्रीब्यूशन कर पाया 1791 में। तो जो मोनार्क था यानी कि जो राजा था उसका कहीं ना कहीं लिमिट कर दिया उसको एक थोड़ा सा, ठीक। समझ में आ गई क्या इतनी सी बात? अरे बोलो हाँ, ठीक है। चलो अब कहानी को यहीं पे स्टॉप लगाते हैं, क्वेश्चंस को करेंगे अब। चलो देखो ये वाला question seven, the National Assembly formed a constitution in 1791 to limit the power of. अब बताओ भाई किसकी पावर लिमिट करनी थी? मोनार्क की, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, who wrote the influential pamphlet what is the third estate. अब थर्ड स्टेट क्या है, ये किसने लिखा हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो आपका एब सेस था ना, इसी ने यहाँ पे लिखा हुआ था किसको, what is the third estate को, ठीक है। और मेरिट का मैंने आपको बता दिया, मीराबाई के बारे में भी आपको पता है। ये जो जॉर्जस डेंटन था ना, ये इसने जो है पढ़ाई वगैरह अच्छी करी थी, काफ़ी जो नोबल्स लोग थे उनके साथ मिलके करी, लेकिन बाद में ये रेवोल्यूशन में शामिल हो गया था, ठीक है। किसी एक पर्टिकुलर एफ्लुएंट फैमिली से बिलोंग नहीं करता था, लेकिन इसने पढ़ाई अच्छी करी कॉलेज में, बाद में इसने रेवोल्यूशन को ज्वाइन कर लिया था। खैर आगे आते हैं, देखो which group of people did not join the Jacobin club. अब ये जैकोबिन क्लब क्या था, ठीक है, कहानी आपको मैंने कहाँ तक समझा दी थी, 1791 तक की। अब देखो, अब जब ये सब आपका कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, जो राजा था यानी कि जो मोनार्क था आपका, उसकी जो पावर है यहाँ पे कहीं ना कहीं कम हो गई, तो उसे यहाँ पे चैन तो पड़ेगा नहीं। तो उसने क्या करा कि जो प्रूशिया का किंग था, ठीक है, इसका पास में ही एक राजा हुआ करता था, प्रूशिया का राज्य था, तो प्रूशिया के राजा से इसने क्या कहा कि हम साथ में एक गठबंधन कर लेते हैं, तुम अपनी आर्मी हमारे यहाँ भेजना, और ये जो हमारी अभी असेंबली फॉर्म हुई है, ये जो लोग इतना कर रहे हैं ना, रिवॉल्ट कर रहे हैं, इनको दबा देना, ठीक है। ये सब सिनारियो चल रहा था इसका, कब से, 1789 से इसका ये डिस्कशन चल रहा था, किंग लुई सिक्सटीन्थ का और ये प्रूशिया किंग का। लेकिन अब 1792 में क्या होता है ना, 1791 में इधर ये सब हो गया, क्योंकि आपको पता है 1789 में क्या हुआ था, वो रिवॉल्ट हुआ था, याद है ना कौन सा वाला, उस जेल का नाम क्या था, बास्टिल्स था, है ना। तो तब से ये राजा को चैन नहीं था। अब यहाँ पे 1791 में मोनार्क की पावर भी कम कर दी। 1792 में जो नेशनल असेंबली फॉर्म हुई थी ना, मैंने आपको बताया ना नेशनल असेंबली में कितने लोग थे, कैसे कैसे फॉर्म हुई, कैसे उसका इलेक्शन हुआ। इस नेशनल असेंबली ने कहा, इस यहाँ पे इसने एक वॉर अपना यहाँ पे प्रूशिया और ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट स्टार्ट कर दिया, ठीक है। प्रूशिया हो गया और ऑस्ट्रिया हो गया। ऑस्ट्रिया पता है ना, ऑस्ट्रिया की रानी इसकी रा, राजा की रानी थी, ऑस्ट्रिया की जो राजकुमारी थी, ठीक है। तो प्रूशिया और ऑस्ट्रिया के खिलाफ यहाँ पे फ्रांस ने अपना एक वॉर स्टार्ट कर दिया। नेशनल असेंबली ने इसके लिए वोट किया, तो आपका वॉर स्टार्ट हो गया। अब इस वॉर में यहाँ पे आपका जो इनका नेशनल एंथम था जिसका नाम है मार्सिलिस, ठीक है ना, मार्सिलिस। तो आपसे अगर कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि फ्रांस का जो नेशनल एंथम है उसका नाम क्या है, तो क्या है, मार्सेलिस है फ्रांस का। और ये किसने यहाँ पे दिया था, तो ये दिया था एक पोएट था रॉगेट करके, ठीक है, इतना ही याद रख लो बस, रॉगेट, ज़्यादा याद वो होगा नहीं वैसे भी उसका जो सरनेम है। तो रॉगेट ने दिया था कौन सा, मार्सेलस। माइंड में रखना बस, कभी अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है तो। अब देखो यार, ये वॉर स्टार्ट हो गया 1792 में। वॉर स्टार्ट हुआ तो जितने भी लोग थे, जितने भी वर्कर्स हुआ करते थे, पीजेंट्स हुआ करते थे, यानी कि जितने भी बेसिक लोग थे आपका एलाइट थर्ड से ही, वो यहाँ पे वॉर में चले गए, ठीक है, क्योंकि पैसा भी मिलता है वॉर में जाने का। तो वॉर में गए अब वो एज अ सोल्जर। तो यहाँ पे जो काम था वो किसके ऊपर पड़ गया, जो वुमेन हुआ करती थी, ठीक है ना, जो औरतें थी उनके ऊपर भी काम बढ़ गया। तो वो भी यहाँ पे कहीं ना कहीं जो वुमेन के अंदर पहले वो अंदर रहती थी ना घर के, तो जब वो बाहर निकली, उन्होंने सारी चीज़ों को देखा समझा, तो उन्हें एक नीड महसूस हुई कि यार हम क्यों यहाँ पे वोट नहीं कर पा रहे हैं, है ना। तो धीमे धीमे यहाँ पे कुछ ना कुछ बातें होने लगी और इन सभी डिस्कशंस में पार्टिसिपेट करने लग गए और एक यहाँ पे अलग अलग क्लब्स फॉर्म हो गए जहाँ पे कि पॉलिटिकल डिस्कशंस हुआ करते थे। अब आपको मैंने बताया कि जो वोट करने का राइट था वो 25 प्लस के सिर्फ मेल्स को था, और वो भी उन लोगों को जो टैक्स बहुत ज़्यादा देते थे। तो जो गरीब लोग हैं उनको तो यहाँ पे वोट करने का अधिकार ही नहीं मिला। तो ये जो गरीब लोग हुआ करते थे, यानी कि जो बहुत ही लो, बहुत लो क्लास से जो यहाँ पे लोग थे, उन्होंने अपना एक क्लब बनाया जिसका नाम क्या था, जैकोबिन क्लब। इसमें आपके क्या हुआ करते, जो भी शॉपकीपर्स हैं, लेबर्स हैं, या फिर छोटे मोटे जो लोग हैं, और इसमें इवन वुमेन्स ने भी इंटरेक्ट करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि उन्हें भी पता चल रहा था देश में अब चल क्या रहा है। समझ रहे हो ना सारी चीज़ों को। इस जैकोबिन क्लब का जो लीडर था उसका नाम याद रखना, उसका नाम था मैक्सिमिलियन रॉब्सपियर, ठीक है ना। क्या नाम था, मैक्सिमिलियन रॉब्सपियर। रॉब्सपियर जो है इसका नाम था, ये आर लिखा हुआ है। तो याद रखना, इन लोगों ने मिलके यहाँ पे क्या किया, जो छोटे छोटे लोग थे, है ना, जो कि डेली वेज वर्कर्स हुआ करते थे, इन लोगों ने मिलके ग्रुप बनाया। और क्या नाम था इसके लीडर का, मैक्सिमिलियन रॉब्सपियर। इवन इसमें जो सर्वेंट थे वो भी हुआ करते थे, ठीक है। तो समझ रहे हो ना, मैं सर्वेंट्स हो गए, आर्टिसंस हो गए, शॉपकीपर हो गए, डेली वेज वर्कर्स हो गए, उनकी बात कर रहा हूँ। क्लियर है? चलिए, ये जो जैकोबिन्स थे ना, इन्होंने यहाँ पे एक ड्रेस कोड अपना निकाला। ये क्या करेंगे, जो स्ट्रिप्ड पैंट्स होते हैं, ठीक है ना, क्या होते हैं आपके स्ट्रिप्ड पैंट का मतलब होता है धारीदार जो ट्राउजर्स होते थे, ठीक है ना। स्ट्रिप्ड, अरे यार स्ट्रिप्ड ट्राउजर्स, ठीक है ना, इन्होंने ये पहनना स्टार्ट कर दिया। एंड रेड केप, यानी कि जो रेड कलर की टोपी होती थी वो पहननी स्टार्ट कर दी और स्ट्रिप्ड ट्राउजर, सो दैट ये अलग लगे जिनके पास प्रॉपर्टी है या फिर जो नोबल्स हुआ करते हैं उनसे थोड़ा सा अलग दिखें, यानी कि काइंड ऑफ उनका ये विरोध कर रहे थे कि हमें भी वोट देने का अधिकार दो, तुम्हारे पास अकेला थोड़ी ना है। तो अब बताओ कौन से लोगों ने जैकोबिन क्लब को ज्वाइन नहीं किया? तो जिन लोगों के पास प्रॉपर्टी थी उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, daily wage worker, shopkeeper, artisan, इन सबने तो ज्वाइन किया था, ठीक है। चलो अब जब ये लोग स्ट्रिप्ड ट्राउजर पहनने लग गए, रेड केप लगा, रेड कैप लगाने लग गए, केप नहीं कैप, ठीक है, तो उनको क्या बोलने लग, इनको एक अलग से नाम दे दिया गया, इनको क्या बोला गया, सेंस कोलेट, ठीक है ना, क्या बोला गया इनको, सेंस कोलेट बोलना स्टार्ट कर दिया गया किन लोगों को, जो लोग जैकोबिन क्लब के लोग थे और स्ट्रिप्ड ट्राउजर और रेड कैप पहना करते थे। क्लियर है? चलो अब ये सब सिनारियो हुआ यहाँ पे, तो 1792 में ही यहाँ पे क्या किया जाता है, इक्कीस, इक्कीस सितंबर की बात है, ठीक है, 21 सितंबर की। यहाँ पे क्या होता है आपका, पूरे तरीके से मोनार्की को खत्म कर दिया जाता है, ठीक है, मोनार्की आपकी खत्म हो जाती है और रिपब्लिक बन जाती है। कौन सी, क्या बन जाता है भाई, रिपब्लिक बन जाता है आपका ये फ्रांस। तो याद रखना फ्रांस में मोनार्की कब एबॉलिश हुई पूरे तरीके से, 21 सितंबर 1792 को। और हुआ क्या था कि यहाँ पे फिर वोटिंग राइट्स भी दिए गए, 21 साल से ज़्यादा के जो लोग हैं वो वोट कर सकते हैं। इवन यहाँ पे क्या, वेट अ सेकेंड, यहाँ पे क्या बोला गया कि जो वोट देने का राइट है ना वो सिर्फ अब वेल्दी लोगों को नहीं रहेगा, ऐसा नहीं है कि जो टैक्स ज़्यादा दे रहा है उसी को वोट ज़्यादा, वो उसी को वो वही वोट दे सकता है। अब यहाँ पे वेल्थ के इर रिगार्ड कोई भी वोट दे सकता था, लेकिन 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 सिर्फ मैन, ठीक है ना, वुमेन को अभी भी यहाँ पे राइट नहीं दिया गया वोट देने का, ठीक है। तो 21 साल से ज़्यादा का हर एक आदमी यहाँ पे वोट कर सकता था। ये यहाँ पे 1792 में सिनारियो हो गया। इन्होंने बीच में और भी कांड करे थे, उसकी ज़रूरत नहीं है हमें बात करने की, यही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गई बात यहाँ तक? अरे बोलो हाँ। अच्छा, ये मैंने आपसे बोला मोनार्की खत्म हो गई, इसका मतलब क्या किया गया, जो लुइस सोलहवां था, लुइस, स्पेलिंग लगता है ये इधर उधर हुआ है कुछ, तो लुइस सिक्सटीन्थ जो था आपका, देखो लुइस सिक्सटीन्थ जो था उसको यहाँ पे जेल में डाल दिया गया, कब, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर 1792 को। और जेल से इसको फिर यहाँ पे आ, क्या हुआ, वेट अ सेकेंड यार, क्या हो गया है ये यार, हम्म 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 देखो लुइस सिक्सटीन को यहाँ पे जेल में डाल दिया गया। फिर क्या हुआ आपका, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1793 को आपका जो असेंबली फॉर्म हुई थी, अब याद रखना इसके पहले 21 सितंबर 1792 के पहले जो असेंबली थी उसे क्या बोला जाता था, नेशनल असेंबली। और इसके बाद जो असेंबली फॉर्म हुई है, यानी कि ये जो 21 साल से ज़्यादा के सभी आदमियों ने जो वोट करके असेंबली बनाई उसको बोला जाता था कॉन्वोकेशन, ठीक है। और इस कॉन्वोकेशन में कहीं ना कहीं जो लोग बैठे थे ना, वो ये जैकोबिन क्लब वाले ही बैठे थे, क्योंकि इन्होंने ही पूरा आंदोलन किया था। और इसका मैंने लीडर की बात क्या की थी, लीडर कौन था, रॉबस्पियर, ठीक है ना। तो ये जो रॉबस्पियर था, कहीं ना कहीं इसी के हाथ में पूरी पावर आ गई और यही एक तरीके से रूल करने लग गया आपके फ्रांस में। इवन दो ये रिपब्लिक था, लेकिन कहीं ना कहीं जो रूल्स बन के आ रहे थे वो रॉबस्पियर के ही आ रहे थे। तो यहाँ तक की कहानी आपके माइंड में आ गई होगी। अब 21 जनवरी 1793 को इस लुई सिक्सटीन को क्या किया गया, फांसी दे दी गई, यानी कि इसको क्या कर दिया गया, मृत्यु दंड दे दिया गया। बेसिकली फांसी तो नहीं दी जाती थी पहले, एग्जीक्यूट किया जाता था, ठीक है। क्या किया जाता था, एग्जीक्यूट, यानी कि वो गला काट देते थे। आ, देखो उस मशीन का मैं आपको नाम बताता हूँ, गिलोटिन करके होती थी। आ, थोड़ा सा नीचे आएंगे नाउ, गिलोटिन करके उस टाइम पे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि फ्रांस में पहले कैसे एग्जीक्यूट किया जाता था, तो गिलोटिन नाम की मशीन होती थी। एक आपका यहाँ पे पोल, एक यहाँ पे पोल, यहाँ पे आपका एक ब्लेड रहता था, ये ब्लेड है, यहाँ पे नीचे आदमी को लिटा दिया, ये ब्लेड गिरा और ये बिहेड हो गया, इसका सर धड़ से अलग हो गया, ठीक। ये होता था गिलोटिन करना। नाउ यार क्या हुआ कि जब ये रॉबस्पियर आ गया, अब यहाँ पे जब 1793 और 1794 की हम बात करते हैं तो इसे कहा जाता है रियन या फिर पीरियड ऑफ टेरर, रीन या फिर आपका क्या बोलते हैं पीरियड ऑफ टेरर, यानी कि यहाँ पे यार आतंक का समय बन गया। अब आप कहोगे सर राजा को तो हमने निपटा दिया, रॉबस्पियर आ गया है अपना, यहाँ पे अपना जो रिपब्लिक बन गया है फ्रांस, तो कैसे अब टेरर आ गया। भाई हुआ क्या कि जो रॉबस्पियर था ना, ये निकला यार बिल्कुल, मतलब इसने क्या किया कि जो भी इसकी बात नहीं मानता था, या फिर पहले तो सबसे पहले जो भी ऊपर के लोग थे, यानी कि जो क्लर्गी लोग थे, पादरी लोग हुआ करते थे ना, क्लर्गी कौन थे, चलो कमेंट करके बताओ किससे रिलेटेड है क्लर्गी, चर्च से है ना। तो ये जो क्लर्गी लोग हुआ करते थे, एक्स नोबल मैन लोग थे, या फिर आपका मोनार्क की फैमिली से रिलेटेड लोग थे, इन सभी को इसने क्या किया, मरवा दिया। यानी कि एक तरीके से इन पे केस चलवा देता था, और केस में अभी इसकी चल रही थी, जुडिशियल में भी इसकी पावर चल रही थी, तो सबको एक गिलोटिन की जो मशीन थी इसमें डालता था और इनका सर धड़ से अलग करवा देता था, ठीक है। ये सिनारियो चल रहा था पूरा 93 और 94 में। इवन हुआ क्या कि इसका इतना ज़्यादा आतंक बढ़ गया कि इसने क्या करा, जो लोग थे जो इसके सपोर्टर हुआ करते थे एक ज़माने में, वो लोग भी इससे परेशान हो गए, इतने ज़्यादा परेशान हो गए कि आ, इसके अपोजिशन में आ गए वो लोग, क्योंकि इसकी जो नीतियां थी ना, जो भी इसकी बात नहीं सुनता था रॉबस्पियर की, वो उसको क्या करता था, तुरंत उसको वो मरवा देता था, यानी कि किसी ना किसी तरीके से उस पर वो देशद्रोह का मुकदमा करके उसको निपटवा देता था। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रही है क्या क्या कर रहा था। इवन जब आप देखोगे तो जैकोबिन क्लब में वुमेन थी, वुमन ने भी एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था ये सब होने के लिए। इसने जो वुमन के यहाँ पे क्लब हुआ करते थे सब के सब बंद करवा दिए। वुमन को इसने कहा कि जाओ वापस से अपना वही काम करो जो तुम घर में रहा करती थी, वही घर में रहो अब। पूरी इसने यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा दी वुमन के ऊपर, तो भाई वुमन भी बिल्कुल गुस्से में है ना।
और आप मजे की बात देखो, यहाँ पे दो, जैसे कि एक बर्ड होता है ना, दो पंख से उड़ता है, तो ये जो यहाँ पे रिपब्लिक बना दोनों की वजह से, मेल और फीमेल दोनों की वजह से, लेकिन यहाँ पे वोटिंग के राइट किसे दिए गए हैं, मैन को ही। तो अभी आगे चल के वो बात भी आएगी। अब रॉबस्पियर ने जो है एक दो चीज़ें ठीक भी करी थी। इसने कहा कि कोई मैडम सर नहीं बुलाएगा, सारे के सारे क्या होंगे, एक कंट्री के सिटीजन होंगे और सबको एक इक्वलिटी ब्रेड खानी पड़ेगी, है ना। तो दो तीन चीज़ें इसने ये भी करी। लेकिन हुआ क्या कि इसकी ये जो नीतियाँ थी ना कि भाई सबको निपटवा दो तुरंत की तुरंत, तो उसने ये <coughs> तो उसने <coughs> तो फिर क्या हुआ आगे चल के कि रॉबस्पियर पे ही यहाँ पे एक मुकदमा चलाया गया। इसको यहाँ पे अगेन ट्रीजन इसके ऊपर कहा गया कि तुम ही देशद्रोही हो सबसे बड़े वाले, तुम सबको देशद्रोही देशद्रोही बोल रहे हो, तुम ही हो सबसे बड़े वाले देशद्रोही। और तुम इसको जुलाई जुलाई 1794 में इसको भी गिलोटिन से निपटा दिया हमने, ठीक है। तो अब ये खुद जब निपट गया तो सिनारियो फिर धीमे धीमे और चेंज हुआ, उसकी बात करेंगे, लेकिन लेकिन इससे पहले करते हैं बात फ्रेंच वुमन की, ठीक है। यहाँ पे यार वुमन का जो स्ट्रगल है ना, वो ये देखो कि इनका स्ट्रगल स्टार्ट होता है 1791 में। 92 में इनको कोई वोटिंग राइट नहीं मिला, 93 में इनके क्लब सारे बंद हो गए, 94 में कुछ नहीं हो रहा। इनको वोटिंग राइट पता कब मिले? इनको मिले हैं वोटिंग राइट 1946 में। समझ रहे हो आप, ये ईयर का गैप देख पा रहे हो, तो कितनी 200 सालों का गैप तो अराउंड होगा, 200 से थोड़ा कम ही है। तो ये जो ईयर का गैप है इसमें वुमेन्स कॉन्टिन्यूसली स्ट्रगल करती रही फ्रेंच की कि हमें भी इक्वल पॉलिटिकल राइट्स मिले, हमें भी वोट करने को मिले। तो याद रखना फ्रेंच वुमेन को वोट करने का राइट कौन सा ईयर में मिला? 1946 में, ठीक है। और यहाँ पे इन जो वुमेन का यहाँ पे एक लीड किया था एक लेडी ने, उनका नाम आप याद रखिएगा ओलंपे डे डोगस, ठीक है ना, ओलंपे दे गोगस। ये जो है एक वुमन थी, इन्होंने 1793 के टाइम पे भी एक बुक लिखी थी, ठीक है। क्या लिखा था एक, नहीं, 1791 में इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था declaration of the rights of, declaration of the rights of, rights of woman and citizens, woman and citizens. तो अगर आपसे ये पूछा जाए किसने लिखी थी, तो ओलंपे डे गोगस ने। नाउ हुआ क्या कि यार 1793 में जब जैकोबिन गवर्नमेंट बन गई, यानी कि जो गवर्नमेंट थी वो जैकोबिन की थी ना उस टाइम पे, तो इन्होंने बहुत क्रिटिसाइज किया कि यार तुमने वोटिंग राइट, हमने इतनी सारी बुक लिखी। अब देखो 1791 में पूरा रिवोल्ट कर रहे हैं ये लोग, बुक लिखी इन्होंने, सब कुछ किया, एक्टिविस्ट रही ले, तो इन्होंने काफ़ी क्रिटिसाइज किया कि तुम क्लब भी सारे बंद किए दे रहे हो, कुछ तो तुम कर नहीं रहे हो। लेकिन बाद में क्या हुआ 1793 के कुछ टाइम बाद, अब आपको पता ही है वो वहां पे बैठा हुआ था रॉबस्पियर, जो भी उसका विरोध करता था वो गिलोटिन से निपटवा देता था, तो बस यही इनके साथ हुआ, उसने इनको एग्जीक्यूट करवा दिया, ठीक है। तो ये कहानी रही आपकी वुमेन्स की। यहाँ पे अब मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्टॉप करूंगा, क्वेश्चंस को करेंगे। French woman demanded the right to, French woman ने किस चीज का डिमांड किया बताओ? इन्होंने वोट का भी किया, असेंबली में इलेक्ट होने का भी किया और पॉलिटिकल ऑफिस होल्ड करने का भी किया, यानी कि इन्होंने सारे ही राइट अपने डिमांड किए थे, ठीक है। अरे बोलो हाँ।
इवन जो इक्वल वेजेस थी ये सब भी इन्होंने यहाँ पे डिमांड किया। अरे बात समझ में आती है क्या? हाँ चलो ये तीनों याद रखना, ठीक है। इनकी डिमांड क्या थी, ये तीनों के तीनों थे। अगले वाले पे आते हैं। देखो, a triangular slave trade took place between Europe, America and dash. ये एक पॉइंट है, इसको याद रखना है। ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड चल रही थी किस किस के बीच में? यूरोप, अमेरिका और अफ्रीका के बीच में, ठीक है। अफ्रीका से ये लोग क्या करते थे, स्लेव्स को लेके आते थे और जो अफ्रीका के स्लेव्स होते थे उनको नीग्रोज बोला जाता था, ठीक है। काले कलर के होते थे तो उनको नीग्रो बोलते थे। नाउ इसके बारे में बात करेंगे, फिलहाल ये देखो। अब देखो इसमें क्या है आपका, the third estate comprised. Third estate जो है इसमें कौन लोग थे? पुअर और स्मॉल पीजेंट्स थे, लैंडलेस लेबर्स थे, पीजेंट्स एंड आर्टिसंस थे, तीनों के तीनों थे ना, तो आपका क्या हो जाएगा, ऑल हो जाएगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन अब समझ में आ रहे हैं ना कि इसमें क्या मतलब है। तो देखो यही तरीका होता है पढ़ने का। इस क्वेश्चन में ना बहुत सारी मछलियां फंसेंगी। इस क्वेश्चन का मुझे आप राइट आंसर बताओ क्या होना चाहिए। जो कन्वेंशन था, ये जो आपकी बाद में नेशनल असेंबली का नाम क्या हो गया था, कन्वेंशन हो गया था ना, तो इस कन्वेंशन ने क्या डिसीजन लिया? It declared France a constitutional monarchy, या फिर इट अबॉलिश्ड द मोनार्की, या फिर all man and woman above 21 got the right to vote, या फिर डिक्लेयर्ड फ्रांस अ रिपब्लिक। बताओ इन्होंने क्या काम किया कन्वेंशन ने, बताइए फटाफट से। तो भाई इन्होंने फ्रांस को क्या डिक्लेयर कर दिया था कि फ्रांस एक रिपब्लिक है। अब यहाँ पे देखो ट्विस्ट क्या है, ऑल मैन एंड वुमेन, यहाँ पे वुमेन को वोट का राइट नहीं मिला था। इन्होंने मोनार्की को अकेला एबलिश नहीं किया था, इन्होंने क्या किया कि फ्रांस को रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया। ये आपका ज्यादा वैलिड पॉइंट है। और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की तो ये 1791 में किया गया था नेशनल असेंबली के द्वारा, जब नेशनल असेंबली फॉर्म हुई थी, ना कि कन्वेंशन, ठीक है। समझ में आती है क्या इतनी सी बात? आई थिंक ऊपर एक क्वेश्चन आपका रह गया था, wait a second. Third estate वाला क्वेश्चन हो गया है, कोई क्वेश्चन छूट गया है क्या? हाँ ये देखो थर्टींथ क्वेश्चन आपका ये रहा, who were not considered passive citizen. Passive citizen किनको यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जाता था? Woman, children, non property man या फिर वेल्दी पीपल। तो पैसिव का मतलब क्या था? मैंने आपसे क्या बोला था, एक्टिव वाले वो लोग थे जो 25 से ऊपर के मेल हैं, फिर इसी के ऊपर इलेक्टर थे, फिर इसके ऊपर पूरा चीज चली। लेकिन यहाँ पे जो वुमन थे, चिल्ड्रन थे, नॉन प्रॉपर्टी मैन थे, ये सारे के सारे क्या थे, पैसिव सिटीजन थे। तो कौन से नहीं थे? जो वेल्दी पीपल थे वो आपके पैसिव सिटीजन नहीं थे, ये लोग कौन थे, एक्टिव सिटीजन, ठीक है। समझ में आ गई ना सारी बात, इसलिए मैंने आपको इतना एक्सप्लेनेशन दे दिया और बहुत क्रिस्प दिया है यार। अभी भी आपका एक आवर पूरा कंप्लीट नहीं हुआ और ये आपको पूरा चैप्टर फिनिश हो, फिनिश हो गया है थ्योरी में। अभी हम फटाफट से इसके एमसीक्यूज भी कर ले रहे हैं। What did the slaves wear after becoming free? मैंने आपसे क्या बोला था कि आपका, अ, स्लेव्स जो थे वो आपका ट्रायंगल में चल रहे थे, तो स्लेव्स जब फ्री हो जाते थे तो रेड कैप लगाने लग गए थे, ठीक है। जो स्लेव आपका फ्री हो गया वो कैसी कैप पहनता था, रेड कैप, ठीक है। और इसके ऊपर अभी हम दो चार बातें और करेंगे, यानी कि आपका हमें यहाँ पे फाइव मिनट्स की थ्योरी की बात करनी है, वो आपसे मैं कल ही करूंगा, नेपोलियन वाली, ठीक है।
तो अब ये हो गया, ये हो गया। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, 15 हमने कर लिए, 16 वाले क्वेश्चन पे आते हैं। How does a subsistence crisis happen. अब मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे क्या था, उनके पास में खाना नहीं था खाने के लिए, दूसरा आपका फूड के प्राइसेस बढ़ गई और जो गरीब लोग थे वो खाने के लिए रोटी भी नहीं खरीद सकते थे, ब्रेड नहीं खरीद सकते थे, डिजीज आ गए एंड एपिडेमिक आपका आ गया। ये सारी की सारी जब सिचुएशंस आ जाती है ना, इसी को बोला जाता है सबसिस्टेंस क्राइसिस। याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। और ये इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल। क्लियर है? तो मैंने आपको पूरी थ्योरी करा के एमसीक्यूज इस तरीके से ही अरेंज करे हैं कि आपको अल्टीमेटली पूरा चैप्टर आ जाएगा, इससे बाहर कोई चीज नहीं जाने वाली। इवन ये बात मैं crash course में बोल रहा हूँ, ठीक है। तो खैर इस क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statement is false about the third estate. जो थर्ड स्टेट है उसके बारे में फॉल्स क्या है? It comprised of poor only, poor थे ये तो सही बात है। Some were rich some were poor, ऐसा तो नहीं था, सारे के सारे पुअर ही थे। थर्ड, आ, एक सेकंड, सम वर रिच तो कुछ लोग तो अमीर थे, यानी कि जैसे कि आपका मैंने बताया था ना कि इसमें कुछ लोग क्या करने लग गए थे, ट्रेडिंग करने लग गए थे फॉरेन कंट्रीज में, तो उनके पास में भी पैसा आ गया था। तो कुछ रिच थे कुछ पुअर थे, ये बात सही है। इस हिसाब से ये अकेले पुअर वाली बात यहाँ क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, it comprised of poor only, ये बात बिल्कुल फॉल्स है। थर्ड स्टेट में कुछ लोगों के पास पैसा भी था, जैसे कुछ लोग यहाँ पे जजेस भी थे, कुछ यहाँ पे आपका जुडिशरी सिस्टम में काम करते थे, कुछ यहाँ पे लॉयर्स हुआ करते थे, बिजनेसमैन बाहर ट्रेड कर रहे थे, तो ये लोग भी थे और गरीब लोग भी थे। रिच मेंबर्स ओन्ड लैंड, तो रिच मेंबर्स के पास में लैंड वगैरह भी था, ये भी बात सही है। जो आपके मैंने बताया था ना कुछ के पास में लैंड था, जो पीजेंट्स थे वो उनके पास में लैंड हुआ करता था, कुछ लोग ऐसे थे जो लैंडलेस लेबर्स थे, और पीजेंट्स जो है वो आर्मी में सर्व, अच्छा एक चीज और, ये जो पीजेंट्स थे ना वो आर्मी में सर्व करना चाहते थे लेकिन आर्मी में ज्वाइन नहीं कर पाते थे, क्योंकि आर्मी थी बस उन लोगों के लिए जो लोग यहाँ पे या तो कुछ सिफारिश लगा के आए पहले से उनका कुछ यहाँ पे हो, या फिर वो नोबल्स हो, ठीक है ना, यानी कि नोबल फैमिली के लोग ही आर्मी में जा सकते थे उस टाइम पे, पीजेंट्स को अलाउ नहीं था। तो ये लोग जाना तो चाहते थे लेकिन जा नहीं सकते थे, ये बात भी करेक्ट है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एटीन्थ वाला क्वेश्चन देखो, व्हाट वाज अ गुलोटिन, आ गया ना वही क्वेश्चन। तो ये क्या था, इसमें दो पोल होते थे, एक ब्लेड होता था, आदमी की मुंडी हटा दो, ठीक है। देखो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। चलो खैर ये एटीन्थ हो गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखो, what does the word livres stand for. आगे देखो वही क्वेश्चन जो मैंने बोला था, लीवर का मतलब क्या है, ये यूनिट ऑफ करेंसी कहाँ की थी, ये थी फ्रांस की। टैक्स लेविड बाय स्टेट क्या था, टैक्स लेविड बाय चर्च क्या था, दोनों के आंसर बताओ, नहीं तो वहीं आके उल्टा लटकाऊंगा। और चलो खैर देखो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चन देखो, what was estates general. Estates general क्या था, मैंने बताया था ना estates जनरल क्या हुआ करता था। हाँ।
जब आपकी असेंबली लग रही थी तो कहाँ पे वो असेंबली जो लग रही थी उसे क्या बोला जाता था? स्टेट्स जनरल बोला जाता था, that is a political body. अरे समझ में आ रही है ना बातें सारी की सारी। देखो एमसीक्यूज उड़ाना is a very small thing, आपको चीज़ों की समझ पहले देनी चाहिए। अब I hope मैंने समझ इतनी दे दी है कि सारे के सारे एमसीक्यूज तो आप लोग उड़ाते ही जाओगे, है ना। खैर ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What the does the term old regime used to describe? Old regime का बेसिकली मतलब क्या था कि ये फ्रांस की उस सोसाइटी को दर्शाता था जो कि आपकी 1789 के पहले हुआ करती थी, ठीक है। तो याद रखना 1789 के पहले की जो सोसाइटी थी उसको क्या बोलते थे? ओल्ड रेजाइम बोलते थे, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटी सेकंड क्वेश्चन देखो, which of these books was written by John Locke? John Locke ने कौन सी किताब लिखी थी? मैंने आपको अभी बताया है ऊपर, बताओ फटाफट से कौन सी थी? हाँ, two two treatise on government, ठीक है ना, कौन सी थी? Two treatise on government John Locke ने लिखी थी। चलो ये बताओ कमेंट करके, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट बुक किसने लिखी है? कमेंट करके बताओ, नहीं तो पता है ना उल्टे ही लटकाऊंगा। अगला क्वेश्चन देखो, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, in the meeting of the Estates General the member of the third estate demanded that. जो थर्ड स्टेट वाले लोग थे उन्होंने क्या डिमांड किया? All the states have one vote together, ये बोला था क्या? नहीं। Each state have should have one vote, ये तो पहले से ही था, ये भी डिमांड नहीं किया था। Each member of all three states have one vote, इन्होंने बोला हर एक मेंबर जो हर स्टेट का है ना उसके पास एक वोट होना चाहिए, ठीक है ना, एक मेंबर एक वोट। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। देखो कितनी जल्दी जल्दी उड़ रहे हैं ना क्वेश्चन, तो यही आपकी चीज होती है। मैं इसलिए हमेशा बोलता हूँ बेस पे जाओगे ना यार, बेस अगर एक बार आपने एक्वायर कर लिया बाकी की चीजें तो हो ही जाती हैं। आप लोगों ने मुझसे मैथ नहीं पढ़ा है कभी, आपको अगर मैं मैथ पढ़ाऊंगा ना तब आपको समझ में आएगा कैसे मैथ की जाती है सॉल्व। खैर, who led the representatives of the third estate in Versailles on twentieth June? Twentieth June में थर्ड स्टेट को रिप्रेजेंटेटिव को रिप्रेजेंट किसने किया था? तो मिराबो एंड अब्बेसियस। मैंने बताया था ना इन दोनों ने यहाँ पे स्पीचेस दिए थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए एंड बी। और वैसे भी यार थर्ड स्टेट वाले को लुइस सोलेमा तो करने नहीं आएगा, है ना, रिप्रेजेंट करने। तो खैर इसका राइट आंसर क्या है? मिराबो एंड अब्बेसियस। दोनों चीजें बता रखी हैं कि नहीं बता रखी हैं? हाँ? चलो अगला क्वेश्चन देखो, which of the which of these provisions were passed by the assembly on night of fourth August 1789? तो कौन से प्रोविजन यहाँ पे पास किए गए थे असेंबली के द्वारा फोर्थ अगस्त की रात को, ठीक है ना। फोर्थ अगस्त को मैंने कुछ बताया था, क्या कुछ लिखाया था ना? हाँ, क्या लिखाया था कि जो टिथेस हैं वो आपके अबॉलिश हो गए थे क्या? क्लर्गी को अपने सारे प्रिविलेजेस देने पड़ गए थे क्या? अबॉलिशन हुआ था क्या फ्यूडल सिस्टम का? हाँ, तीनों बातें बताई है ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑल। तो जो बेसिकली चर्च वाला सिस्टम था वो उसकी संपत्ति भी सीज कर ली गई थी, टू बिलियन लीवर्स मिल गए थे, याद आ रहा है ना सब कुछ, अभी पंद्रह बीस मिनट पहले की बात है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखो, according to the new constitution 1791 the National Assembly was to be. National Assembly कैसे इलेक्ट होनी थी? इलेक्टेड डायरेक्टली होनी थी, अपॉइंटेड बाय किंग थी, इलेक्टेड इनडायरेक्टली थी, या फिर ये एक हेरिडेटरी बॉडी थी। हेरिडेटरी का मतलब होता है पहले से कोई हो उसका वंशज आ जाए फिर इसका वंशज आ जाए।
That is called hereditary body. ठीक है, बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ एंड uh, इस सेशन को यहीं पे एंड करूंगा। बाकी क्वेश्चंस अगली क्लास में। अब क्वेश्चंस तो फटाफट होते जाएंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मेन जो चीज़ थी मैंने आपको पूरी कवर करा दी है। अगली क्लास में ये तो फिनिश करेंगे ही करेंगे, अगले चैप्टर पे भी बढ़ रहे होंगे। ठीक है, तो I hope आपको सारी बातें यार क्लैरिफाइड हो गई होंगी। मेरे गले की बहुत जोर से वॉट लग चुकी है, जो लोग मुझसे पहले पढ़े हैं उनको पता होगा मैं कोई भी लेक्चर थर्टी मिनट से ज़्यादा लेता नहीं हूँ। जो लेता भी हूँ ना वो बड़े कष्ट के साथ लेता हूँ, because मेरा थ्रोट इतना सपोर्ट नहीं करता और that's the issue. तो अभी सेशन को एंड करता हूँ, बाकी पढ़ते रहिए मन लगा के। ऑलवेज रिमेंबर, मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता, मेहनत आपको ही करनी है, सिलेक्शन भी आप ही लेके आओगे। कई बच्चों को मैंने देखा सर सिलेक्शन करवा दो, सिलेक्शन मैं नहीं करवाऊंगा, सिलेक्शन आप करवाओगे अपना, ठीक है ना, मेहनत करके। मैं तो आपको कितना ट्वेंटी परसेंट अपना दे पाऊंगा पार्ट। अभी भी DIFCCIL में हमारे जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उसमें भी मेहनत किसने करी, उन लोगों ने करी है ना। मैंने जो अपना पार्ट था वो अच्छे से निभाया, ऑनेस्टी से निभाया, उन्होंने भी अपना पार्ट बहुत ऑनेस्टी से करा। बहुत मेहनत है यार उन लोगों के स्ट्रगल्स, आप कभी टेलीग्राम पे पढ़ना, मैंने जो स्क्रीनशॉट्स डाले हैं, बहुत मेहनत करते हैं बच्चे। ठीक है, तो एंड करता हूँ सेशन यहीं पे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.